प्रोफिट लोज चल्दा था 82 नंबर के कोश्चन हो गए थे 83 लिख लिख लिए आज तम 83 कोश्चन को थोड़ा सा बोल देटें एक बार थोड़ा सा बोलू पूरा बोलू बिल्कुल बेसिक बेसिक कोश्चन आज तो छोटे छोटे कोश्चन आज जो एक्जाम में आए हुए हैं जो अभी साहिल पूचरत ऐसे भी कोश्चन हो सुआज सारे एक्जाम के कोश्चन पढ़ाएंगा जबापना लगे गा है नहीं कि आपको किस लेवल के कोश्चन पढ़ा रहे हैं लगे गार प्राइमरी क्लास वाले कोशन पढ़ा रहे हैं लेकिए कोश्चन नमबर 83 एप पर्सन सोल्ड होर्स और मेर गोडार गोडी होर्स और मेर और रुपीज 5200 एंध़ 2600 और रुपीज रुपीज और रुपीज and got 10% profit he sold a horse for rupees 6000 मेर कशाञक प्रिज फॉज़ से लिगना, मेर कशाञक प्रिज लिगना, और मेर कशाञक का, and got 12 1 by 2% profit 12 1 by 2% profit find the CP of horse and mare दोनों की अलग-अलग बतानी दो-दो आंसर है हिंदी में एक व्यक्ति ने गोड़ा और एक गोड़ी 52 और 36 रुपे में बेची 52 और 36 रुपे में बेची और उसे 10 परसंड का लाब हुआ कितने का लाब हुआ यदी वे गोड़े को 6000 में गोड़े को 6000 में और गोड़ी को क्रेम उल्ले पर बेचे तो उसे साड़े बारा परसंड का लाब होता है तो गोड़ी का क्रेम उल्ले बताओ और मुझे तिना पता है कोशन तुरंत बेसिक वाला कोशन है तुरंत आना ची अब आप लोग जब हम छोटे थे तो हमारे पैरेंट्स तो बोलते थे पढ़ देनी गड़ी घोड़ी चलाएगा साथ तुम्हारे बोलते नहीं बोलते बाता लाएगा बोलते हैं सक्सम के बापा तो सूर पालने क्या रहे थे सक्सम के लिए नहीं पढ़ेगा तो पाल देंगा अए। "'-अजाओ' こो पालने क्या कक्रत दोने हैं क्यां करेंगे बतयागे चाओं क्या हूंँ? पांच हजार तीन हजार हो ही एचाँ चार चारजार छहझाब दोने दोने पच्छी सवड़ेपादे चाओगा बाता हूप्शाब भाई वाज सावाज गलत आ रहा है वो भी गलत आ रहा है देख लिए सक्सातंदर ना लाइक पढ़ता नहीं तू पढ़ कोस्टन क्या लिखा एक गोड़ा और एक गोड़ी को कितने में एक भाएं उसको क्या हो गया यह सो की चीज कितने में चले गए तब ही तो दस परसंड़ का प्रॉफिट होगा तो यहां से भी आगर हम सो की वैली निकालते तो में आती को दिक्कत थी एक्स्चल में दोनों चीज़े मिला कि इतने में खरीदी थी बेच इतने में गई तब जाके 10% का प्रोफिट होगा नहीं होगा आगे पड़ अगर वो गोड़ी को 6000 में बेचे ये SP और गोड़ी को CP पर बेचे तो क्या हो रहा है भी है तो उसे 12,5% का प्रोफिट होता है आप देहां से सुन मालो इसके पस दो चीज़ है ये बिलू गलर का मारक एक ब्लैख कलर का ये जितने में खरीदी के लाइत तो तने में बेच घथता है ये मारकर को इसको चेज़ा रुपया में बेजता है लेकिन जब दोनों को मिला के टोटल इसाव लगा था साड़े बारा परसना प्रोफित हुआ तो एक्सल में प्रोफित किस पर हुआ वैए एक को तो को स्प्राइज पर बेज जिया इसको तो प्रोफित हुआ है नहीं बुलू आले पर तो साड़े बारा परसन मतलब एक बटा 아ट एडDO पिपच्चीश बटा दो एक बटा यह एक बटा आट रुपए का प्रॉफिट पुआ वह वह एंक इस पर दोनों चीज से हुआ एजार और तो अंग cherry इनो टोफिट कितने कम वह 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 तो गोड़ी कितनी की होगी इस सवाल का साड़े बारा परसंड का मतलब और नीचे सो को न लगाएगे खाला को गुला दे तेरी को सो लगाने के लिए ते ठीक जानता खाला को है नहीं है खाला है नहीं है नहीं है कैसे उदास सब्सक्राइब नीनिविन जी बरीवांखों में यह तरह सोता है यह डायले पुराना होगे नहीं को सोच यार ख्यालों में डूबाय रहता हूं पैसे कमाता रहता हूं तो नीन पैसे वाले को आती का है गद्धी बिचा के नोटों उपर सोना रहता है उसमें नीन आई नहीं कोई गद्धी निकाल के ले जाए नीचे से अज़्ग कि अठादें चले आठ और चार आज वो लड़का नहीं है तो सुनो लिखता है तो आज थोड़ा सा राम राम से जल्दबाद जी में काम लोगा फटाफ़ा गुश्चा नहीं वह देख लेक्षा लिखे एप परसंस ओल्डे और सौन 25 परसंट प्रोफिट एंड मेर 20 परसंट लोस मेर 20 परसंट लोस एक वैक्षे गौड़े को 25 परसंट लाब पर और गौड़ी को 20 परसंट आनी पर बेशता है देन ही गेट 1440 रुपीज प्रोफिट ओन ओवर ओल्ड तो उसे कुल पर 1440 रुपए का लाब होता है कितने का लाब होता है 1440 का इफ इस सोल्ड ए होर सोन 20 परसंट लेस यदि वैं गौड़े को 20 परसंट आनी पर यदि वैं गौड़े को 20 परसंट आनी पर एंड मेरे 25 परसंट प्रोफिट और गौड़ी को 25 परसंट पर बेचे गौड़े को 20 परसंट आनी पर और गौड़ी को 25 परसंट लाब पर बेचे तो उसे नो प्रोफिट नो लोस होता है इंगलिस में बोलने ही जूर्ट तो नहीं है तो उसे नो प्रोफिट नो लोस का मतलब ना लाब ना आनी होती है 12 परसंट ऑफर चॅर्ट नो फजातकर तो नो खिरू क का मतल लाब परी को नो से नोसी धिए। 12 फफिएस 50 परसंट परसंट रप्रेरिश परस नोसे यंजंगे साल परसंब बोलत प्रूस अँगोशना सब म 걱정 साब अश। झाल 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 पूरा तूसर वसर आस तो ब्लेजर ब्लेजर भाई ब्लेजर भाई असक्या वाक सेर में वर्वनी खरेदी ग़े लाया तो आस तो कि आफ दिमार, कि एको उन्यादुत, कि उन्यान गजिवेश कि यृफन çalदाओं際 कि आफ। न roaring. या द न वे उिमार, कि आफ आफ बङ़ेदे हैं. देख लो भी ऐसे कोस्टन एक्जाम में आए हुए है मैंने घर नी बनाए है सबसे ज्यादा बच्चे किस टोपिक से दरते हैं अडिमेटिक में तो नाम आएगा प्रोफिट लोस बाती-बाती टैप की कोस्टन है लेकिन सबसे अच्छा टोपिक समझ दने के लिए तो वे ही ह बताना पड़ेगा नहीं मानेगा बारा सो असी सोला सो अठारा सो दू यजार हा रहा है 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 साहिल बच्चे तो तुक्का मारने लग गया है वह तुभी तुक्का मारने लग गया है एक कोमर बताएगे बॉप संद पड़ेज क्या लिखा साहिल पड़ी हो देखो गोड़े को 25 परसंट लाव पर गोड़ी को आनी का मतलब माइनस लगा है ठीक है हाँ 20 परसंट सोरी सकती में आगे टोटल प्रोफिट है सोदा सो चालेश रूपय है ना आगे तो उसे ना ना तो प्रोफिट होता ना लोग मैं मान सकता हो जीरो पर वक्ता है तो अब जाज जीरो यहां तो वेलू पूट नहीं कर सकते यहां उठा गोड़े को कितने परसंट आनी पे और गोड़ी को कितने परसंट लाब पर तब जायके जीरो वेलू आती है तो अब क्योंने इक वेल लगता तब zero value आएगी ना इस पे इतना loss और इतना profit दोनों इकोल होगा तब ही zero value आ सकती है बात समझ लो क्या कहना चाहरा हूँ तो horse बटे मेर percentage परसेंटेज करिया पांस से पांस चार से पांस बटे चार यानि कह सकते हैं यहां से गोड़ा कितने रुपए का और गोड़ी कितने रुपए की कोई भी एक equation उठा लो मालों मैं यह उठाता हूँ तो गोड़ा कितने परसेंट profit पर पांस रुपए का 25 परसेंट कितना होगा एक रुपए और यह कितना लोस है बीस परसेंट लोस का मतलब 0.80 की हानि अगर मैं दोनों को मिला हूँ तो मुझे कितना profit हो रहा है और कितने को रहा हैं बात सम्मे आ रही है? 0.45 का 0.45 रुपए का profit होता है किसका निकालना मुले गोड़े के गोड़ी का तो गोड़ा कितना है और गोड़ी होता तो कितना लेती तो एक उरुपए प्रॉफित हो रहा है तो कोस प्राइज कितना होगा और कितने का प्रॉफित हो रहा है गुणा 1440 कॉइंट डिटाके 2-0 5 से काटा 9 से काटा तो कितना जाएगा यहां से 16,000 आएगा ना कितना जाएगा किलियर है देखलो इसको ओप्सन 12,801 जीरो ओप्सन में कम लगाई है 12,800, 16,000, 18,000 20,000 बिल्कुल हो जाएगा देख गोड़ा कितना आगया 16,000 का गोड़ी का और निकाल ले पहले तू 0,45 4 रखके तो गोड़ी की वेल्वा जाएगी पर यहां प्रोफिट यहां लोस लगा के देख रहे 1440 का इसको खाली एक उप्सन से नहीं होगा दोची जनवाई यहां पर बास समझ में आगे दो चीज़ एक गोड़ा और गोड़ी आंसर तो एक का दे रहे ना दोनों दियो तो उप्सन तो लगा सकता है खाली तेरको मामाई की साधी में उस बलेजर बलेजर परना दें अंदर कुछन अपना है भार कुछन अपना है तो क्या होगा असरी दूला तो यही लग रहा है तो दोनों चीज़ चीज़ एना पैंड भी सर्ड भी सर्चीज़ अलांगी मेरी मम्मी अज बतला भी रितिक कर रहे यह तो वहीं से एक मामला जमागे लिए लिए आएगा देख लेना चीज़ जाट निया एंगी सारी ख़वने माम हम जमाणने वहाँ अब लड़ा यह नहीं करनेैं पेटा लाट वल्शन पसंदेट कोई बाए यार कामाल यह यह उन हम चुछ आप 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 मतादे एट्टी फाइज ये प्रक्राइज फाइज थोड़ा आसे पढ़े हैं आप इंटैलिजेंट हो जाओ कि नहीं तो कुधरत्माली का आप लोगों कौआ एशोल ट्वेलथाउजन रुपीज आर्टिकल टूबी साहिल वाले कोश्चन A sold 12,000 रुपीज आर्टिकल टू B at 20% loss A ने 12,000 के एक वस्तू B को 20% आनी पर बेची and B sold that article to A at 20% profit और B ने Y वस्तू A को 20% लाब पर बेच दी 20% के लाब पर तो बताओ A को कितने रुपीज का loss हुआ how much रुपीज गेट A loss तो A को कितने रुपे का loss हुआ 12,000 के एक वस्तू A ने B को 20% आनी पर बेच दी फिर B ने Y वस्तू A को 20% के लाब पर बेच दी तो बताओ A को कितने रुपे का गाटा हुआ नई वाइब जिसके पास थोड़ी सी बुद्धी होगी तो बता देगा ने तो आंसर गलत बताएं आएगा सब का याँचा वाकिद हमारा काजल बैठी हो बताएगी स्वाबास कि तीन जार से उपर गाटा होगा चार जार से उपर गाटा होगा चार जार से उपर गा तो तो आपकी वेकेंसी आ गई वही और बर्दो तो चैसल के पेपर जो हो रहे थे उसकी आंसर की भी आ गई है ओफिशल लूप से काफी बच्चे हैं जो मेरे 75 प्लस कोशन ठीक करके 500 नमबर उनके आंसर की में आ रहे है एक 140 प्लस वालों का सेलेक्शन हो जाएगा आए है अग्या देखो एक किछने जारुपे की वस्तु थी आएए ने वी को बेची किने पर्षन लोज पर प्र 20% loss तो 12,000 का 20% कितने रुपे का loss हुआ माइनस का मतलब loss कितने रुपे का loss हुआ तो 12,000 के चीज 2400 गटागी कितने में बेज दी तो A ने किसको बेज दी B को यानि आप A को कितने रुपे के loss हो चुकी यहां पर और B ने दुबारे वही वस्तु किसको बेची कितने परसंद प्रोफिट पर अब प्रोफिट किस पर दिया जाता है जिस पर वो चीज खरीदी के लाए होगा 96,000 का 20% कितना होता है और ये 1920 रुपे इसने जादा लिए 96,000 की चीज पर दुबारा वापी चीए गिए तो ये भी लोस और ये भी लोस तोटल कितने का लोस होगा अब निकलने लगे ना कोशन आला है पढ़ा कर गर पेश लिए बास समझ में आगे कई बार नहीं होता इसको कोई चीज पसंद खरीद लाए पसंद नहीं आई सातेंदर को दे दी थोड़े दिन बाद उस चीज की जूरूत पढ़ेगे इतने पर दूँगा लेने तो ले इतने पर देनी पड़ी उसको छी एचसल की जोब आगे बर देना और जिसने पेपर दिया था उसका आंसर की आ गई है काफी बच्चों का फोन आया था 75-80 कोशन ठीक है तो तुम लोगों ने भी जिसका रहो गया उसको दन्याबाद आंसर की में बाकी बच्चे मैच कर ले ना पुनी और नए फोम भी निकल गए बहर देना 10 प्लस टू के बहर देना अब हम तेरी अब हम तुमारी त्यारी हम कराएंगे बस इस आपके दिलिपरिस कॉंस्टेवल कर रुणजार करके फिर पूरा मैच पूरी रिजनिंग पूरी जीएस तुमारी खोन में ना उतार दीते मेरा नाम हो आठ और छो कि अब परसन सोल्डे होर्स अकेला नहीं जाया जो छोड़के मार होंगे लार लाग जिया तो आपरसन सोल्डे होर्स at 12 1 by 2 percent profit 12 1 by 2 percent profit and मेर अच 8 1 by 3 percent loss then he got overall 125 रुपीज प्रोफिट दान्जासुन नहीं वोई कोश्चन पहले करा था इफ वी सेल होर्स एट वन बाइ थी पर्शन लोज और मेर एट वन बाइ टू पर्शन प्रोफिट अपोजिट कर दिया होर्स एट वन बाइ थी पर्शन लोज और मेर एट ट्वल बाइ ट्वे न बाइ ट्वज पर्शन पर्शन प्रोफिट दैन उगट नो प्रोफिट नो लोज दन फाइंड दा तोटल प्राइज पूचर दोनों को जोड के बताना एक वैक्ती एक गोड़े को साड़े बारा परशन लाब पर तथा एक गोड़ी को आठ से एक वटा तीन परशन आनी पर बेशता है तो उसे कुल एक सो पचीस रुपए का लाब होता है एक सो पचीस रुपए का लाब होता है यदि गोड़े को आठ से एक वटा तीन परशन आनी पर आठ से एक वटा तीन परशन आने पर तथा गोड़ी को साड़े बारा परशन लाब पर बेचे तो उसे नालाब नाहानी होती है नालाब नाहानी तो एक गोड़े प्लस एक गोड़ी का मुले कितना है दोनों का जोड़ के बता लोगा ये 2019 में आया था अब को गया ऐसा क्यों आया था पहले तो सीधा सीधा पूछा था बीच पचीस परशन तो बटा आज की टाइम में ऐसा ही आ गया पहले लड़का उसा देंदर जैसा उसका समझे रहा है हाँ आप उसका समझे रहा है क्षब के दुआ हैं कि अच्छा लगा तो सबसे पहले आंसर आता था तेरा कि अच्छा लगा तो सबसे पहले आता है कि वैसे उसका खाली स्पेशल इस्ट्री का उसका 800 कुछ का है और हमें टीचरों को जो दिया जा रहा है उसमें 300 डिसकांट दिया जा रहा है तो टीचर टीचर के लिए तो अपने मुबाईले में देखते हैं छे महीने तक पांच चार सो निनाना में का इन पांच सो इमान का से इतने का मिले खाली स्ट्री स्ट्री एक एक सब्सक्राइब पूरे करता रहे दिरे दिरे अधिर पास गया था ना में मीटिंग में उन्होंने बताया था ऐसे ऐसे क्यास हो मैं कि ऐसे से फीरी में दे दो रहा तुम अपना मैत का फीरी में दे दोगे मैं गया से कैसे तो बला ऐसे नहीं मिले लेकिन हमको 40% डिस्काउंट हमारे लिए यासे तो टोटल 1600 कुछ का है आदा डिस्काउंट हो खुद दे ही रहे बच्चों 800 और 800 कभी जा फिर मैं कराओंगा फिर मैं पढा दूंगा बाद में लेकिन हो हिंदी में पढ़ा रहा है इसलिए इसलिए पूसा इंगली स्मिनम में नी पढा रहे लिगो एक वड़ी भी निपाता इंगली समय शेव इंदी पेल दा सीथा हां क्या है पढ़ बहुत है इंग्लेश माता हमा कॉंब जे कूछी लिया था इंग्लेश में था है नहीं है आया पड़ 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 था इसको कितने पिए बोला था? प्रोफित? और इसको? तन ओवरोल का प्रोफिट है आगे और या प्रोफिट नो प्रोफिट नो जब ऐसा हो तो यह चीज ले लो और स्को आठ से एक बटा तीन से गुना पाट से बटा पत्चीज बटा और मेर का मतलब पत्चीज बटा यानि हॉरस तीन सो रुपई का है और गोड़ी दो सो रुपई के तब साढ़े 12 का मतलब कितना होता है और इसका मतलब तो इसका एक बटा आठ ले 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 लो एक बटा आठ या आठ और 12 काल सियंग 24 से गुणा कर लो दोनों साइड और क्योंकि यह पता है fraction भी नहीं आएगा नहीं तो fraction भी आएगा लेकिन पॉइंट में आता लेगा अब इसका एक बटे आठ करेंगे कितना इसका एक बटे आठ करेंगे नहीं एक बटे बारा करेंगे कितना है 400 यह तो लोस है और यह profit है तो कितने का profit हुआ 500 जब 500 का profit हुआ यह लिए लिखते हैं तो तब गोड़ा और गोड़ी का मूले दोनों का जोड़ो 24 गुणा 2 कितना होता है और 24 गुणा 3 कितना होता यहीं होगा न 48200 कितना होगा 12 उआ 12 जार तो कितने की हैं एक होगा तो और कितने का प्रोफिट है एकशो पत्चीस का हुगा तो प्रशों तीन जार उपेस सवाल अब लग निकाल लोगे तो गोड़ा अठारा जारा सो का है गोड़ी बादा सो करें अलगे निकाल लोचे केलियर फिर हम इतना लेंगे और फैसर निकाल के कहां तो 300-200 सी बताओ 125 बटे 6 आएगा अगर हम 300 बटे 200 लेंगे तो यहां प्रोफिट आएगा 125 बटे 6 तब चीज कितने की तो एक होगी 500 गुना 6 बटे 125 और उपर 125 का इप्रोफिट था तो पांच गुना 6 ती निजार तब भी आता है कि यह फ्रेक्शन में चला जाएगा इतनी फ्रेक्शन हमको करनी नहीं है यह नए कोश्चन है अगर इतनी फ्रेक्शन इन्हें पर करेंगे तो फिर हम बार क्या करेंगे और भी बहुत सारे काम होते हैं में बार मिटादें साहिला अच्छाब एटी सेवन प्याजाँ थोड़े से क्याइब को सब्सक्राइब को लाग रहे होंगे मुझे लाग रहा पकाज को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब बिल्कुल बेसिक सा है वन थाड अफ ओल शेलिंग प्राइज वन थाड अफ ओल शेलिंग प्राइज एम मैं शोल एन आर्टिकल एम मैं शोल एन आर्टिकल एन गॉट 40 पर्संट लोज दन फाइंड इस पर्संट प्रोफिट किसी वस्तु को उसके पुराने विक्रे मुल्ले के एक बटा तीन पर बेचा जाता है आगे साइल दो बटा तीन वाला हैं एक बटा तीन पर बेचा जाता है तो 40 पर्संट की हानी होती है तो उसका लाब परतीसत कितना है इसका लाब परतीसत कितना है 80 पर्संट आए 80 पर्संट आए aden यानि पुराने विक्रे मुल्ले के एक बटा तीन पहले एक था उसके तीसरे हिस्से का मुले वेलू साथ है तो एक का साथ है तो टोटल तीन का कितना हो जाएगा एक सो कितना प्रोफिट हुआ असी पर सो बिल्कुल गटिया सा कोश्व होना आगला कोश्वन सियम से पूछ लेता हूँ सियम किस लेंगवज में पूछो बता बता तू किसी वस्तु को उसके पुराने विकरे मुले के और कोई नहीं बोलेगा किसी वस्तु को उसके पुराने विकरे मुले के इसके अधनीन खोलनी है 33 एक बटा 3% पर बेचा जाता है 33 एक बटा 3% पर बेचा जाता है परसेंट भी है तो उसे 40% की हानी होती है 40% की हानी होती है तो उसका लाप परतिसद कितना है विकास बताएगा और ये बताएगा सिवम बताएगा और प्रेंका बताएगी त्रीन बच्चे बताएगा साहिल बताएगा नविकास बताएगा प्रेंका बताएगी रिस क्या ना में सत्यम शिवम सुंद्रम बताएगा कि देखो गड़े किलास में सो रहें एक दो तीन है बड़ा सेम कॉश्चन है 33 बटा तीन परशन मतलब एक बटा तीन ही होता है ना लाइको वो नींद खुनवाने के लिए बोला था विकास तो अभी भी सोई रहा है विकास तो अभी भी सोई रहा मारा थे दिचे बड़ा थी नेक्स लिखो 40% of all selling price 40% of all selling price a man sold a man sold an article and got 40% loss then find is percent profit किसी वस्तु को उसके पुराने विक्रे मुले के पुराने विक्रे मुले के 40% पर बेचा जाता है तो 40% की हानी होती है उसका लाप परतिसद कितना है मता हमें शावाश। लड़काओ तो तेरे जासो ह। हट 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 चलो चॉलो चॉलो कि देखो सोग सीपी सो रुपेय है कि सीपी कितना है तो एसपी कितना होगा चालीज परसंट लोग उसका मतलब और दो बटा पांच उसके चालीज परसंट की हानी दो पटा अगर दो बटा पांच होता है इसका साथ को कितना कर दें गुल्टा पांच बटा दो कर देंगा तो कितना परसंट का प्रोफिट होगा कदे के भाई तेरो कुछ नहीं करें हम विकास को बोलनों को भी बोले हागे बड़े एटी नाइट अगर अगली क्लास में मई मई की करेंटा फेर याद कर क्या होगे ऐटी नाइन लिखिए यह मैन बोट मई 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 ए मैन बोट ए चेर एंड ए मैन बोट ए चेर एंड शोल इट टैन परसंट प्रोफिट एक आधि बी ने कुर्शी खरीदी और दस परसंट लाप पर बेच दिया पाईवा इफ ही एड बोट एट ट्वंटी परसंट लेस यदी वेब बीस परसंट कम पर खरीटता एंड शोल इट फोर रुपीज टैन मोर और दस रुप अधिक में बेच था दैन ही गें फोर्टी परसंट तो उसे चालिस परसंट का लाप होता फाइंड दा कोस प्राइज ओफ चेर कुर्शी का क्रेम मुल्ले निकालो अभी पढ़ाया था ये कोशन तुने पूछा था कोशन हमने कराया था तैक दूम मरों कहीं जगए मिले वहां पर पढ़ कोश्चन हुआ 10% प्रोफिट यानि 100 की चीज़ कितने में क्या SP सोल बोला है उसने आगे अगर उसने 20% कम में खरीदा होता तो कितने में कोस्ट प्राइज कितना होता उसका 80 होता और 10 रुपए दिक में बेचा होता तो कितने परसेंट का प्रोफिट है तो 80 का 40 परसेंट है तो कितने में बेचता तो कितने रुपए ज़ादा 2 की वेलू कोश्चन में तो 1 की वेलू और 100 की वहीया तो काहे गलती करते हो निकमो क्या तुस्या उमीद नहीं तरसे में एक समनाने बाद भी गलत कर अब या एक और देदू फिर आप गल्ती की तो डश्टर फैक के मार दो देख लें तरह परोसी के इसके ज्यादा पास है यह पूरा कोन्फिडेंस से देख लेंगे पूरा कोन्फिडेंस है पास में वह बैठा अलेकिंद फिर भी तेरों को लगा रहे हैं गियो अपड़े एनर्जी दालने पड़े गुलकोज वाली सुरोज ने एनर्जी खीच लिए उचकी पाइप लगा के 90 नमबर अभी गव लड़का है गाती बोले हमारा पेपर की लिए रहे को एक दो दिन में आएगा थेखे ए मैं बोट एचेयर एक कुर्षी खरीदी 10% लाप पर बेच दिया के लिए रहे यहां तक इफ ही एड़ बोट 20% लेस यदि उसने 20% कम में खरीदा होता एड़ सॉलिट 4 रुपीज 420 लेस और 420 रुपे कम में बेचा होता 420 रुपे कम में बेचा होता दैनी गोट 20% परोफिट तो उसे 20% का लाप होता कुर्षी का क्रेम ले बता दो तो गोड़ा गोड़ी कुर्षी निम्बू संत्रा सब बिकवार बिल्कुल अब इस कोर्षन के बाद आपको ले चलते वीकली मार्किट वीकली मार्किट में क्या क्या मिलता है आलू क्या है करा चोंब में क्या रहा है क्या चोंब चौंवी कितने हैं छुश्ल को अगे क्या कर रहा है तों है 10% प्रोफीट पर बेचा है तो किस्थ कितना होगा है बीज़च पर संट कंपर खरीदा होता तो सीपी कितना होता इसका है अगर इसको 20% लाप पर बेचता तो कितना होता है इसका लाव तो कितना नुक्सान हो गया और इस 14 की वैलू कोशन में कितना नुक्सान दे रहा है तो एक की वैलू और अब यह सो की अब आपको वीकली मार्किट ले चलते हैं चले नाइंटी वर ले लिए कोश्चन लिखे चला क्या हो गया है प्यांदेगरी टाइम दिखरी थी त्वंटी किलोग्राम पोटेटो कोस्ट ट्वंटी किलोग्राम पोटेटो कोस्ट एज मच एज फाइज किलोग्राम टोमेटो इंदी में बीस किलो आलू की कीमत पांच किलो टमाटर के समान है कोमा लगा के लिखना 12 केजी टोमेटो कोस्ट एज मच एज 30 केजी ओनियन 12 किलो टमाटर की कीमत 30 किलो प्याज के बराबर 12 किलो टमाटर की कीमत 30 किलो प्याज के बराबर 15 kg onion cost 15 kg onion cost as much as 18 kg of cabbage 15 kg प्याज की कीमत 18 kg बंद गोबी के समान है 15 kg प्याज की कीमत 18 kg बंद गोबी के समान 10 kg of cabbage cost रुपीज 50 10 kg गोबी का मुले 50 रुपे है Find the cost of 24 kg पोटेटो 24 kg अलु का मुले कितना होगा 24 kg अलु का मुले कितना होगा बाई बता देगा हमने आपको बजार भी गुमा दिया बैठे बटे यहीं आपके मम्याँ आपको बजार नहीं वेज पाएगे कर भी सिए सब्जी उप्जी ले नेगा अमने आप बैठे बैठे गुमा दिया आपको ने सक्सां वे सो कि है प्रजब कर दो प्रणकों और सकते हुँआ लिए कर दोनी कारों कर दोंग है इसके बाद अगला कॉंसेप्ट है अब आपसे थोड़ा सुन लिया जाए अब आलवा लोग अभी भी बेज चुके हो सब के सब अच्छा कितना अंसर आया है और सब्जी अब जी तुम लेने जाते हो ना बजार में अगर ऐसे रेट बता दे तो क्या कोई वापीस आज़ा होगे दुगंदर कोई बैठाओ मेरे जैसा वहाँ क्या करते हो जाते पूछे आया है मैं त्यारी कर रहें गवर्मेंट जो किसले कि ऐसे डिड़ बता रहो बता बोल दे दुगंदर बोल सकते नहीं बोल सकते हैं कलको तरे रिष्टे वाला के बोल दे क्या करता है सरकारी नों कि ते रहें तो लेक कोश्चन बता सब्जी अब जी वाला बेसी कोश्चन पूछ ले तो क्या करेगा कि नबए देड़े सो एक सोबीच दोस्टों कि वो सकता है चेक करते कोश्चन पड़ो मेरे पास ऐसी बोल जाए ना केच कोश्चे किलो कश्च ओप इस के बोला की इस तरवी बीच केजी की पॉतेको है किसके बराब्वर दब Gear 1 कीमज की बाद चलिए यहां पर ब्राइज की बाद चल लिए सब प्राइज बराबर इनके दोनों के प्राइज बराबर आगे तीस तीस केजी अनिट कोस्ट एसमज आज एटीन केजी कैबिज अठारा केजी कैबिज का मतलब गोबी सी ले लिया ओनियन काउट पोटाट्टो का पी टोबेटो का टी कितने की है तो एक किलो तो भही आठारा किलो पंदरा किलो प्याज नब्बे की तो एक किलो तो तीस किलो बारा किलो टमाटर एक सो असी के तो एक किलो और पाच किलो पिचेतर के बीस किलो अलू पिचेतर के तो चोबिस किलो कितने की होंगे पिछेतर बटे 20 गुणा 24 चार पेंजे 20 चार चीक 24 पांस हेगाटा 15 गुणा 6 कितना घटिया कोश्चन नहीं तो आज तो आज ही लाके अलू की बोरी डाल दो यह कोश्चन जब बनाता जब अलू इतने रुपे किलो आ जाता था अब नहीं बना जगाए कोश्चन तो चारी सर्वी किलो आलू हो रहा है नहीं कर दो कि क्या है कि अलू कि अलू